हेलो एंड नमस्कार, welcome back to my channel guys. और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं previous year paper की, और ये हमारा September 2023 का paper है, that is the recent paper, ठीक है, सबसे लेटेस्ट एंड सबसे लाइक, नज़दीक वाला paper है, ठीक है, पिछले ही End term का। तो इसको आज सॉल्व करने वाले हैं। तो अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, ताकि मैं और ऐसे पेपर्स बना के लाऊं, वरना भाई रिस्पॉन्स तुम जानते हो, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं। Suppose the first question is, suppose x is uniform, ठीक है, और करली ब्रेसेस है, इसका मतलब ये क्या है, डिस्क्रीट है, not continuous, ठीक है। तो सपोज x हमारा यूनिफॉर्म है, दिस है ना, एंड y कह रहा है क्या है, x square, y equals to x square है, ठीक है। कह रहा है find p of y equals to one given y is greater than zero, ठीक है। तो y equals to one निकालना है गिवन कि y क्या है, जीरो से बड़ा है, ठीक है, ओके। तो याद हो तो x हमारा यूनिफॉर्म है, ठीक है, ये पर्टिकुलर यूनिफॉर्म है, ठीक है। सो इसका हम x uniform है तो हर एक की प्रोबेबिलिटी यहाँ क्योंकि डिस्क्रीट है तो हर एक की प्रोबेबिलिटी कितनी हुई, वन बाई फाइव है ना, इसकी भी प्रोबेबिलिटी वन बाई फाइव, इसकी भी वन बाई फाइव, इसकी भी वन बाई फाइव और इसकी भी वन बाई फाइव होगी, ठीक है। सो मैंने क्या करा, मैंने टेबल बनाया, ठीक है, जिसमें हमने x लिया, y equals to x square लिया और एफ एक्स लिया, ठीक है। सो माइनस टू की प्रोबेबिलिटी कितनी है, फोर, माइनस वन की प्रोबेबिलिटी, बेसिकली माइनस वन की प्रोबेबिलिटी कितनी है, वन बाई फाइव, माइनस और माइनस टू की भी वन बाई फाइव है, जीरो की भी वन बाई फाइव, ये सबकी वन बाई फाइव है, ठीक है ना। y equals to x square, तो एक्स स्क्वायर तो x हमारा ये है, तो y क्या हो जाएगा, x square that is two, minus two का square that is four, then one, then zero, then one, then four, ठीक है, इनका स्क्वायर कर दिया, ठीक ना। आ, हमें टेबल बनाना है y का, ठीक। तो y हमारी क्या क्या वैल्यू ले रही है, तो इनमें से जो डिस्क्रीट वैल्यू क्या क्या है, जीरो वन फोर। मैंने y का टेबल बनाया जिसमें जीरो वन फोर हमारा वैल्यू है। अब फोर के लिए क्या है, तो फोर के लिए हमारे पास एक फोर यहाँ है, एक फोर यहाँ है, दोनों की प्रायोरिटीज को क्या करेंगे, सम करेंगे, दोनों को सम करा। सो फोर के लिए टू बाई फाइव आ गया, ठीक है। ऐसे वन के लिए हमारे पास टू बाई फाइव आ गया क्योंकि दो बार है, एंड जीरो के लिए वन बाई फाइव आ गया, ठीक है। तो ऐसे करके आ, ये हमारा टेबल बन गया। अब ये y का टेबल बन गया। अब हमें निकालना है p of y equals to one given की y greater than zero है, ठीक है, ये निकालना है हमें। सो, ये क्या होगा, so p of y equals to one comma y greater than zero given upon y equals to y greater than zero. तो बेसिकली ये क्या है, ये कंडीशनल है, राइट। तो कंडीशनल क्या होता है, ज्वाइंट अपॉन में मार्जिनल, राइट। याद हो तो सुबह सुबह शुरू शुरू वाले क्वेश्चन वीक्स, टू वीक है, तो उससे करेंगे। तो y equals to one and y equals to greater than zero का मतलब क्या है, p of y equals to one, ठीक है, and y greater than zero का मतलब क्या है, जीरो से बड़ा यानी कि वन एंड टू दोनों का सम, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे, two by five upon two by five plus two by five that is one by two, that is point five. तो पॉइंट फाइव इसका आंसर है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का, ठीक है।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, the weight in KG of a people in certain area are normally distributed with mean and standard deviation 10, ठीक है, स्टैंडर्ड डेविएशन 10। अच्छा, मैं इसका लाइक ये क्वेश्चन paper आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, तो वहां से आप लाइक उसको सॉल्व भी कर सकते हैं, ठीक है। So weight in KG of a people in certain area are normally distributed with mean and standard deviation 10। तो मीन नहीं पता हमें, ठीक है, सो हमें पता है कि ये क्या है, टेस्ट होगा कोई, है ना। Weight from a random sample of 10 people are as follow. 10 people का वेट एज फॉलो है, ठीक है, 10 लोगों का वेट है। Suppose mu cap is the method of moment for estimating mu. तो म्यू नहीं पता था हमें, म्यू को एस्टिमेट करना है using the method of moment, ठीक है। Let x is normal 64 comma 16, ठीक है, तो find the value of P x greater than mu, ठीक है। सो कह रहा है कि म्यू एक बार एस्टिमेट कर लोगे तो हमें निकालना है P of x capital X, जो कि कैपिटल एक्स इसको फॉलो कर रहा है, ग्रेटर देन म्यू, ठीक है, ओके। सो हमें पता है ये जो एक्स है ये म्यू कॉमा टेन स्क्वायर को फॉलो कर रहा है क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन 10, ठीक है। तो यहाँ से मेथड ऑफ मोमेंट क्या होता है, M one equals to expectation value of x, right, ये है ना। एम वन क्या होगा, sum of all these upon में नंबर ऑफ this terms, ठीक है। तो ये हमने करा वन बाई टेन, और ये किसके इक्वल होगा, expectation value of x that is mu, है ना। तो म्यू, तो six hundred by ten equals to mu, तो हमारा म्यू कैप कितना आ गया, म्यू कैप आ गया हमारा 60, ठीक है। नाउ हमें पता है कि हमारा एक्स क्या है, 64 कॉमा 16 है, और हमें निकालना है, लाइक uh, इसको कह लो ये स्मॉल एक्स है, ठीक है, और इसको कह लो ये कैपिटल एक्स है, ठीक है। तो कैपिटल एक्स ग्रेटर देन 60 निकालना है, ठीक है। तो हम इसको क्या करेंगे, क्योंकि हमें 60 है और हमारे पास टोटल कितना है 64 है, तो हम सी एल टी का यूज कर सकते हैं, ठीक है। सी एल टी का यूज करें तो क्या करना है, एक्स माइनस म्यू अपॉन में सिग्मा, है ना, इसका म्यू इंटू इसका, इसका सिग्मा, ठीक है। आ, ये हमारा क्या है, स्मॉल टी है, जो ये आया हमारे पास बेसिकली यही तो निकालना है ना, ग्रेटर देन म्यू कैप, ठीक है। So x greater than mu cap is basically इसमें एक्स का म्यू, एक्स का मीन माइनस करेंगे अपॉन में इसका एच डी से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो एक्स का मीन कितना है, मीन हमारे पास कितना है 64, स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, स्टैंडर्ड डेविएशन हमारे पास 4 आ जाएगा, ठीक है। सो यहाँ से हमने क्या किया, g greater than 60 minus 64 upon 4, तो ये हो गया g greater than minus one, right. ये माइनस फोर होगा, minus four upon four is minus one, ठीक है। इसको लिख सकते हैं वन ऑफ, क्योंकि जी ग्रेटर देन 1 है तो इसको लेस देन कह सकते हैं 1 minus F g of minus one, so 1 minus F g of minus one कितना पॉइंट वन फाइव, ठीक है। So 1 minus point one five that is point eight five, that is ये आंसर, ठीक है। तो ऐसे करके हम इसको सॉल्व करेंगे। नाउ थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या है, let x one x two x fifty up, ठीक है, up to up to x fifty क्या है, यूनिफॉर्म जीरो टू थीटा, ठीक है। एंड थीटा कह रहा है कि एस्टिमेटर है, थीटा कैप क्या है, एस्टिमेटर है थीटा का, और हमें एक रिलेशन दे रखा है कि रिस्क जो है ना वेरिएंस के बराबर है, ठीक है। तो which of the following can be true, ठीक है। तो हमें पता है एक्स से लेके एक्स फिफ्टी तक क्या है, यूनिफॉर्म है, ठीक है। तो इसका एक्सपेक्टेशन वैल्यू अगर हम निकालें तो थीटा ये होता है क्या, एक्सपेक्टेशन वैल्यू क्या होता है, अगर यूनिफॉर्म है तो इसका एक्सपेक्टेशन वैल्यू क्या होगा, A plus B by two, right. तो zero plus theta by two that is theta two, ठीक है। हमें हमें पता है रिस्क बायस ट्रेड ऑफ, याद है रिस्क बायस ट्रेड ऑफ। तो रिस्क बायस ट्रेड ऑफ क्या होता है, ये risk risk equals to bias का स्क्वायर प्लस वेरिएंस का स्क्वायर, ठीक है। हमें गिवन है कि रिस्क इक्वल्स टू वेरिएंस है, ठीक है। इसका मतलब बायस का स्क्वायर जीरो होगा, बायस का स्क्वायर जीरो मतलब बायस भी जीरो है, इसका मतलब थीटा कैप क्या है हमारा unbiased estimator, that is E of theta cap is basically theta है, ठीक है। अब हमें पता चल गया क्या है, अनबायस्ड एस्टिमेटर है, ठीक है। नाउ अब हम सबको आ, इन सभी का हम चेक करेंगे कि किसका एक्सपेक्टेशन वैल्यू हमारे पास थीटा के बराबर आता है, ठीक है, दैट इज अनबायस्ड के बराबर, ठीक है, क्योंकि हमने हर एक का पता कि ई ऑफ एक्स आई का एक्सपेक्टेशन वैल्यू क्या है मेरे पास, थीटा बाई टू है, ठीक है। सो लास्ट ऑप्शन को अगर मैं चेक करूं, ठीक है, तो X one plus X two plus X forty nine minus X fifty. मैंने शुरू शुरू में क्या करा था, मैंने सोचा था इसको कि ये ऐसा है X plus X two plus up to up to X forty nine है और माइनस एक्स फिफ्टी है, बट I was like मैं ऐसा सोच रहा था, बट ये था कुछ ऐसा, ठीक है, पर मैंने इस पर ध्यान नहीं दिया, तो तुम लोग ध्यान देना, ठीक है, इस चीज़ को, ऐसे छोटे छोटे गलतियां हो जाती हैं, मेरे से भी हुई हैं, ठीक है। सो इट इज दिस, तो इसका हमें निकालना है, तो एक्सपेक्टेशन ई थीटा कैप है ना, इसके लिए क्या कहें, E theta cap equals to क्या होगा, E of X one plus E of X two plus E of X forty nine minus E of X fifty, ठीक है। हर एक का एक्सपेक्टेशन, क्योंकि ई ऑफ एक्स आई का ही क्या है, हर एक का एक्सपेक्टेशन वैल्यू क्या है, थीटा बाई टू, तो इसका भी थीटा बाई टू, इसका भी थीटा बाई टू, इसका भी थीटा बाई टू और इसका भी, तो ये दोनों तो माइनस और प्लस तो कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा टू थीटा बाई में टू, दैट इज थीटा। तो इसका थीटा आ रहा है, बाकी किसी का थीटा नहीं आएगा, ठीक है। तो ये हमारा जो है करेक्ट ऑप्शन है, that is which of the following can be theta cap, तो किसका हो सकता है, इसका हो सकता है, ठीक है, तो ये हमारा है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है ये, ठीक है, suppose we observed samples from a normal distribution, किससे, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से, where the variance is unknown, variance हमें नहीं पता, ठीक है, तो वेरिएंस नहीं पता है, ठीक है, तो हमें पता है कि काई स्क्वायर टेस्ट लगेगा for variance, right. We want to check whether the variance is greater than sigma square, तो किसी सिग्मा स्क्वायर से ग्रेटर है नहीं, ठीक है। Which what test statistics and test can be applied for the situation, तो यहाँ पे एक ही टेस्ट हमें को दिख रहा है, सैंपल वेरिएंस का टेस्ट है, क्योंकि हमें निकालना सैंपल वेरिएंस है, ठीक है, सैंपल वेरिएंस का टेस्ट है हमारे पास, और हाइपोथेसिस टेस्टिंग कौन सी है, काई स्क्वायर टेस्टिंग।
ठीक है, क्योंकि हमें यहाँ कह रहा है ना कि check variance is greater than sigma square, तो हम सैंपल वेरिएंस चेक करना है, राइट। तो टेस्ट हमारा क्या है, sample variance and hypothesis testing क्या है हमारे पास, काई स्क्वायर टेस्ट, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो स्टेटमेंट है, कह रहा है which of the following is true, ठीक है। Type two error is the probability of accepting null hypothesis when it is not true. तो बिल्कुल क्या है, अगर मैं टाइप टू की बात करूं, पी ऑफ टाइप टू, ठीक है, ये क्या कहता है, रिजेक्ट, ये कहता है एक्सेप्ट, एक्सेप्ट एच नॉट, है ना, probability of accept H naught given H is true, यही होता है, ठीक है। और पी ऑफ टाइप टू क्या होता है, टाइप वन क्या होता है, टाइप वन एरर क्या होता है, टाइप वन एरर होता है कि probability of reject H naught given H naught is true, यही होता है, ठीक है, ये दोनों। तो टाइप टू कहता है probability of accepting H naught given की एच ए इज ट्रू, यानी अल्टरनेट ट्रू नहीं है, मतलब ये ट्रू नहीं है, अल्टरनेट ट्रू है, ठीक है, तो ये सही है। Probability of accepting null hypothesis when it is false and equal to power of test, गलत बात। तीसरा क्या है, probability of rejecting null hypothesis, rejecting null hypothesis when it is true, जब वो ट्रू हो, is called level of significance, that is alpha, है ना, ये इसको अल्फा भी कहते हैं और पावर इसको बीटा कहते हैं। और पावर क्या होता है, पावर होता है हमारा one minus beta, that is one minus this. Okay, idea इतना क्लियर है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि number of industrial injuries on a working day in Delhi can be modelled by Poisson this, ठीक है, पॉइजन एंड लैम्डा, तो ये पर डे का है, ठीक है, रैंडम है। Suppose that the number of injuries on different days are independent, दूसरे दिन पे कितना होता है वो पहले से कोई लेना देना नहीं है, यानी आई आई डीज है, ठीक है। Let Y represent the num-, total number of industrial injuries in 365 days. अब जो Y है तो Y बेसिकली क्या करे, x1 plus x2 up to, up to 365, यानी 365 में जो इंजरी जो होती है टोटल उसका मतलब सम है, है ना, सारे दिन का इंजरीज का सम है, ठीक है, ओके। कह रहा है विच ऑफ द फॉलोइंग, तो हमें पता है x क्या है, एक्स आई क्या है, पॉइजन को फॉलो कर रहा है, पॉइजन जीरो फोर कर रहा है, ठीक है। तो एक्सपेक्टेशन वैल्यू हमारा ये और वेरिएंस हमारा ये, ठीक है, आ, क्योंकि पॉइजन है तो इसका एक्सपेक्टेशन वैल्यू भी लैम्डा होता है, वेरिएंस भी लैम्डा होता है, ठीक है। ना y इक्वल्स टू ये हो गया, सम हो गया, ठीक है। तो इसका एक्सपेक्टेशन वैल्यू क्या होगा, इन सभी का सम का एक्सपेक्टेशन वैल्यू दैट इज ये सारे क्या है, अब एक्स वन से एक्स वन सब क्या है, आई आई डी है, ठीक है, तो आई आई डी है ना सब, ये एक्स वन से लेके एक्स वन से लेके x two up to up to x three sixty five follows I I D Poisson, Poisson zero point four ये फॉलो कर रहा है, ठीक है।
सो इन सबका इंडिविजुअल का एक्सपेक्टेशन क्या सम और सबका इंडिविजुअल का एक्सपेक्टेशन कितना है? 0.4 तो इसको कहते हैं n into zero point four ठीक है? तो that is three sixty five into zero point four that is one six forty six ठीक? सेम हम वेरिएंस का भी कर सकते हो वेरिएंस का भी वही सेम इक्वल टू इंडिविजुअल का सेम है ना? और वेरिएंस भी यही 0.4 ही होता है, ये 365 ठीक है? सो, वही होता है तो अगेन वही सेम आंसर ठीक है? तो यहाँ से expectation value 146 variance 146 okay y का है ना? नाउ कह रहा है using C L T find the approximate probability that there will be more than 150 injuries in a year in Delhi ठीक है? तो कह रहा है ऊपर वाले क्वेश्चन का ही सब क्वेश्चन है that is y greater than 150 पूछ रहा है ठीक है? सी एल टी यूज करेंगे सी एल टी यूज करना है हमें ठीक है? तो क्या करेंगे y minus expectation of y upon variance of y ठीक है? तो 150 minus expectation of y upon variance of y तो ये तो जी हो गया हमारे पास, ठीक है? ये हमारा क्या हो गया? ये हमारा जी हो गया right g greater than 150 minus 146 का भी आया और वेरिएंस भी वन रूट अंडर 146 आया, ठीक है? है ना? वो वेरिएंस आया था तो ये सॉरी यहाँ गलत लिख रखा है मैंने I guess हाँ ये वेरिएंस नहीं होगा यार, ये एस डी होगा सॉरी ये एस डी ऑफ़ वाई ठीक है? तो एस डी ऑफ़ वाई निकालना है हमें ओके ये, ठीक है? हाँ सो रूट अंडर वेरिएंस हो गया हमारा एस डी है ना? तो four upon root twelve point zero eight और इसको करो तो जीरो पॉइंट थ्री थ्री आएगा, ठीक है? तो G P of G greater than zero point three three is basically one minus F G of zero point three three that is one minus zero point six two nine three that is zero point three seven eight ये कहाँ से आया? ये मैंने जी टेबल से निकाला है। बट I guess इसका वो भी दे रखा है, शुरू में दे रखा है I guess है ना? तो मैंने चेक नहीं करा बट मैंने जी टेबल से निकाला तो तुम लाइक फ़र्स्ट पेज में दिया होता है जी टेबल्स ठीक है? तो वो तुम चेकआउट कर सकते हो। Now next question next question क्या है? Density function of a continuous random variable दे रखा है, ठीक है? डेंसिटी फ़ंक्शन दे रखा है, कह रहा है what is the value of k k की वैल्यू जाने तो हमें पता है डेंसिटी का पूरा का इंटीग्रेट कर दो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक तो उसका वैल्यू वन आना चाहिए, ठीक है? अब मॉड है, ठीक है? तो मॉड ऑफ़ एक्स मॉड है एक्स का लेस देन वन है, ठीक है? तो इसका कहने का मतलब ऐसा भी है कि minus one less than x less than one ये है, ठीक है? ये है। तो हम माइनस वन से वन तक के लिए इंटीग्रेट करेंगे तो के एक्स स्क्वायर डी एक्स है ना, के एक्स स्क्वायर को डी एक्स के टर्म में इंटीग्रेट करेंगे तो ये आएगा, इसको सॉल्व करोगे तो थ्री बाई टू हमारा आएगा। इंटीग्रेशन आई होप आपको आता है, ये के है तो के को बाहर निकाल लिया हमने, एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब बाई थ्री हो जाएगा एंड then उसको मैं इंटरवल्स को पुट करेंगे, है ना। और अच्छा कोई कोई पूछेंगे कि ऐसा क्यों करा, हम ऐसा क्यों नहीं करा कि जीरो से वन तक, जीरो से माइनस वन तक इंटीग्रेट करो, फिर जीरो से वन तक इंटीग्रेट करो, तो ब्रो यहाँ पे कोई वो नहीं दे रखा, क्या बोलते हैं, ब्रेक पॉइंट नहीं दे रखा, इसलिए हमने पूरा इंटीग्रेट करा। अगर ब्रेक पॉइंट दे रखा होता कि वो कहते हैं ना कि एक्स ग्रेटर देन जीरो है, देन वन से लेके एक्स लेके वन, तो ऐसा दे रहा था, तब हम ब्रेक पॉइंट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर ब्रेक नहीं दे रखा है तो हम नहीं करेंगे।
नाउ कह रहा है calculate the value of capital F x of zero point five. Capital F x को हम क्या कहते हैं, basically P of x less than equals to zero point five, तो जीरो पॉइंट फाइव से लेस देन यानी कि माइनस वन से जीरो पॉइंट फाइव तक का, और के हमारा थ्री बाई टू है, एक्स स्क्वायर डी एक्स। इसको सॉल्व करोगे तो fifty into zero point three seven five that is zero point five six, ठीक है, ये आंसर आएगा, ठीक है। नाउ कह रहा है what is the expected value, तो एक्सपेक्टेड वैल्यू क्या है, अगेन माइनस इन्फिनिटी से infinity x f x d x, ठीक है, माइनस वन से one x into three by two x square d x, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे three by two into x की पावर फोर अपॉन फोर, तो यहाँ पे वन पुट करोगे तो one by four, minus put करोगे तो वन बाई फोर, ठीक है, मतलब कैप ये प्लस ही होगा और वन दोनों के बीच में बेसिकली ये देखो ऐसे होगा, वन का स्क्वायर, ठीक है, माइनस माइनस वन का स्क्वायर बाई फोर, तो ये कट के आपस में जीरो ही हो जाएगा, राइट, ठीक है, तो इंटू में जीरो इज बेसिकली जीरो, तो एक्सपेक्टेड वैल्यू इसका जीरो है। नाउ अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये इलेवेंथ क्वेश्चन है, ठीक है। The probability mass function of a discrete random variable is given by this, ठीक है, और आईआईडी सैंपल्स है टेन, है ना, टेन आईआईडी सैंपल्स दिए हुए हैं। कह रहा है find the method of moment estimation of P, तो मेथड ऑफ मोमेंट हमें पता है M one equals to expectation value of sample दे रखा है दस, तो वन अपॉन टेन इंटू में सम ऑफ ऑल दीज, है ना, एक्स आईज का सम, और इक्वल्स टू ये क्या होगा, एक्सपेक्टेशन वैल्यू क्या होगा, एक्स इंटू में एफ ऑफ एक्स, है ना, तो एक्स इंटू में एफ ऑफ एक्स, तो पहला क्या है जीरो इंटू में one minus two p by three, तो इसको लिखने की कोई जरूरत नहीं, प्लस है ना, ये समेशन होता है राइट, प्लस में टू इंटू में p by three plus four into में पी बाई थ्री, यहाँ से क्या बचेगा two p by three plus four p by three, यही बचेगा, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं क्या, सिक्स पी बाई थ्री या फिर टू पी कह दो, ठीक है, यही सब चीज, ठीक है। तो ये सिक्स पी बाई थ्री, तो यहाँ से पी की वैल्यू निकालनी, तो पी इक्वल्स टू फिर इधर से ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई करके हमारे पास जो आएगा ये आएगा nine by ten that is zero point nine, ठीक है। अब सेम काम को हमें मैक्सिमम लाइक्लीहुड से भी करना है, तो मैक्सिमम लाइक्लीहुड के लिए हमें पता है क्या करना होता है, एफ एक्स का प्रोडक्ट, राइट। तो एफ एक्स के लिए तो हमें देखना होगा कि हमें इसमें जीरो, जीरो के लिए ये एफ एक्स है, तो जीरो कितनी बार आया, तो जीरो हमारे पास एक दो तीन एंड चार, तो इसकी पावर कितनी होगी चार, है ना। तो एल फंक्शन क्या होगा one by two p by three का पावर फोर, ठीक है, उसके बाद इंटू टू, टू कितनी बार है, टू हमारे पास एक दो तीन बार है, ठीक है, तो पी बाई थ्री की power three and p by three की पावर कितना बचा, चार तीन सात हो गया, तो तीन बचा ये, ठीक है। तो सेम चीज हमने करा यहाँ पे, ठीक है। सो यहाँ से ये आ गया है ना, कंबाइन कर दिया हमने इन दोनों को, ठीक है, थ्री के पास सिक्स। अब हमने क्या करा, लॉग लिया, ठीक है, लॉग क्यों लिया, क्योंकि ये पावर्स बड़े हैं, ठीक है, तो इसीलिए लॉग लिया। लॉग लिया तो ये four log one minus two p by three हो गया, ठीक है, और plus six log p by three हो गया। नाउ इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू पी, तो with respect to p differentiate करता है फोर इंटू में वन लॉग का डिफ्रेंशिएशन वन बाई लॉग हो जाता है, और उसके बाद अंदर अगर पी है तो उसका भी डिफ्रेंशिएशन होगा, तो इसका differentiation minus two by three होगा, राइट, तो टू बाई थ्री ऊपर आ गया, प्लस Six into P by three है ना, लॉग का वन, वन बाई एक्स है ना, तो पी बाई थ्री हो गया, इंटू में इसका भी डिफरेंशिएशन वन बाई थ्री हो गया। तो इसको अब सॉल्व करोगे फोर पी है ना, इसको ऐसे सॉल्व करोगे फोर पी, तो तुम्हारा पी सॉल्व होके कुछ आएगा nine by ten, that is zero point nine. तो मैक्सिमम लाइकलीहुड से भी तुम्हारा जीरो पॉइंट नाइन आया और वैसे भी जीरो पॉइंट नाइन आया। कैलकुलेशन तुम्हारे सामने है, तुम पाउच करके देख सकते हो, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक्स क्या है, discrete random variable taking value zero one two, ठीक है, ये वैल्यूज है कुछ जो ले रहा है वो with respect to probability this, यानी कि हर एक की प्रोबेबिलिटी भी दे रखी है वेयर दिस, और ये तुम्हारे सैंपल से कुछ, ठीक है, आई गेस दस सैंपल है, तीन तीन छः तीन नौ एक दस, ठीक। कह रहा है अज्यूम प्रायर डिस्ट्रीब्यूशन इतना है, ठीक है, प्रायर डिस्ट्रीब्यूशन तो है बीटा फोर कॉमा फाइव है, कह रहा है पोस्टीरियर निकालो अगेन, ठीक है। सो ये हमें दिया हुआ है, हर एक की डिस्ट्रीब्यूशन और उसकी प्रोबेबिलिटी दे रखी है, प्रायर कह रहा है बीटा है, पोस्टीरियर का होता है लाइकलीहुड में प्रायर, तो लाइकलीहुड इसका, तो यहाँ से हम जीरो की, जीरो की देखेंगे, जीरो की, जीरो की कितनी है प्रोबेबिलिटी है पी बाई टू, जीरो कितनी बार आया है वन टू थ्री फोर, चार बार आया तो पी बाई टू की पावर फोर, फिर वन है, वन की प्रोबेबिलिटी कितनी है पी बाई टू, तो पी बाई टू इंटू में वन कितनी बार आया एक दो तीन, तो तीन बार वन आया है। एंड तुम्हारा टू कितनी बार है, टू कितनी बार, टू की प्रोबेबिलिटी कितना है वन माइनस पी, ये कितनी बार आया है तो टू आया हमारे पास एक दो तीन, तीन बार टू आया, ठीक है। तो ये हो गया लाइकलीहुड हमारा। और जो प्रायर है, प्रायर बीटा है, तो बीटा फोर कॉमा फाइव है, तो प्रायर इसका क्या होगा, तो इसका प्रायर क्या होता है अल्फा माइनस वन और वन माइनस पी की पावर बीटा माइनस वन है ना, तो four minus one is three, तो पी की पावर थ्री और वन माइनस पी की power five minus one that is four, ठीक है। सब कंबाइन करें तो पी बाई टेन और one minus P by seven होगा। तो यहाँ से है तो इसको हम बीटा लिख सकते हैं, तो यहाँ से हमें पता है कि ये क्या फॉलो कर रहा है, बीटा को फॉलो कर रहा है ना। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं पी की power eleven minus one and one by P की पावर एट माइनस वन, ठीक है। ना हमें पता है कि ये क्या है, ये basically it is nothing but beta eleven है ना, ये अल्फा हो गया ना, इसको हम ऐसे कहेंगे P of alpha minus one और वन माइनस पी की पावर बीटा माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ से अल्फा की वैल्यू कितनी है इलेवन और बीटा की वैल्यू कितनी है आठ, है ना। तो थीटा कैप क्या होगा, बीटा इलेवन कॉमा एट को फॉलो करेगा, that is this. Again find the posterior mean, ठीक है, पोस्टीरियर मीन निकालना है तो ई थीटा कैप है alpha upon alpha by beta, ठीक है। तो ये हमारा है तो अल्फा अपॉन, ये हमारा अल्फा, ये हमारा बीटा है, तो alpha upon alpha plus beta होता है मीन, राइट। तो eleven upon eleven plus eight that is eleven by nine that is zero point five seven, ठीक है। Now next question, suppose a principal states that the student studying in a in her school having an average IQ score equal to 98.5, ठीक है, आईक्यू स्कोर कितना है 98.5, एवरेज मीन टी है, है ना, ये टी वैल्यू है, स्मॉल टी की वैल्यू है, ठीक है। A reporter suspect that average may be higher, तो mu may be higher greater than something C, ठीक है। टेकिंग अ सैंपल 100, ठीक है, हंड्रेड स्टूडेंट्स का सैंपल लिया and find out that the average IQ should be score of child is 98.7, right. हाँ ये एक्चुअली है, ये वाला तो नहीं है, ये तो म्यू म्यू है, ठीक है, मीन है। सो ये है, ठीक है, ये तुम्हारा नल एंड अल्टरनेट के लिए है, ये तुम्हारा टी वैल्यू है, ठीक है। Assume that IQ score normally distributed है विथ स्टैंडर्ड डेविएशन 1.6, ठीक है। कह रहा है डिफाइन नल एंड अल्टरनेट, तो हमें पता है ये तुम्हारा क्या है, क्लेम इज की एक प्रिंसिपल का क्लेम कितना है कि 98.5 है, तो ये तुम्हारा नल है। अल्टरनेट क्या है कि ज़्यादा हो सकता है, म्यू इज ग्रेटर देन, यानी राइट टेल जी टेस्ट, ठीक है। स्मॉल टी तुम्हारा 98.7 है और एक्स तुम्हारा क्या है म्यू कॉमा 1.6, तो हमें यहाँ से नल एंड अल्टरनेट बनाया था, तो यहाँ से हमें पता चल गया कि नल हमारा ये है, ठीक है। नाउ इसी पे हमें पी वैल्यू निकालना है। पी वैल्यू क्या था, reject H naught given H naught is true. बस पी में क्या करते हैं, T is greater than C करते हैं, तो T is greater than small T कर देते हैं, यानी सी को टी से रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है। So T is greater than 98.7 क्योंकि टी हमारा ये है, ठीक है। गिवन कि म्यू कितना है 98.5, अगेन इसको जी वैल्यू में कन्वर्ट करो, T minus mu upon sigma, है ना, इक्वल्स टू 98.7 माइनस, क्योंकि इसमें से भी माइनस करेंगे जब इसमें से माइनस कर रहे हैं, तो ठीक है, upon sigma given mu is ना, ठीक है। वैल्यू पुट करेंगे 98.5 अपॉन 1.6 बाई 100, क्योंकि यहाँ पे दे रखा है 1.6 है स्टैंडर्ड डेविएशन किसका, स्टूडेंट का, I Q score, I Q score student, कितने स्टूडेंट है, 100 स्टूडेंट है, यानी एक एक्स का तो दे रखा है, हमारे पास कितने हैं, X one plus up to up to X hundred, है ना। तो इसका सैंपल मीन क्या हो, सैंपल वेरिएंस क्या होगा, रूट है ना, रूट एन भी करना पड़ेगा, राइट। तो इसीलिए तो इसको करेंगे तो point two eight upon point one six, क्योंकि टेन हो जाएगा तो zero point one point six upon ten is point one six. इसको सॉल्व करेंगे P Z greater than one point seven five, इसको कहेंगे one minus P Z less than one point seven five, ठीक है, that is one minus zero point nine five nine nine, that is zero point zero four answer. तो ये आंसर है मेरा, ठीक है। पी वैल्यू यानी पी वैल्यू इतना होगा, इतने से नीचे अगर पी कोई भी वैल्यू आता है तो सिग्मा अगर इससे नीचे आता है तो हम रिजेक्ट कर देंगे, रिजेक्ट नहीं कर पाएंगे, एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है, इसका। तो इस paper से एक चीज़ हम नोटिस कर रहे हैं, ठीक है, कि I guess hypothesis से मेरे दो क्वेश्चन थे जिसमें सब क्वेश्चंस भी थे, ठीक है। तो दो मेरे हाइपोथेसिस से बने हैं, ठीक है, और दो क्वेश्चन मेरे मैक्सिमम लाइकलीहुड और ये मेथड ऑफ मोमेंट्स के थे, ठीक है, मतलब कुछ कुछ, तो डिस्ट्रीब्यूशन सेम है, ठीक है, ओवरऑल डिस्ट्रीब्यूशन सेम है। और ये रिसेंट paper है, तो इससे जान लो कि एक क्वेश्चन मेरा लाइक वीक वन वीक टू से है, ठीक है। ये क्वेश्चन हमारा आ, ये मेथड ऑफ मोमेंट वाला है, वीक नाइन का है, है ना। तो ये रिस्क एंड वेरिएंस हो गया वीक नाइन टेन का है, ठीक है। ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, ठीक है, हाइपोथेसिस हो गया, ये पूरा हाइपोथेसिस का है। फिर एक्सपेक्टेशन वैल्यू ये सब थोड़ा वीक फाइव सिक्स का है, ठीक है, ये भी तुम्हारा वीक। तो ऐसे ही ऐसे ही लाइक ये पूरा डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। तो paper एक दो क्वेश्चन हो सकता है जो हार्ड है, ठीक है, बाकी paper ओवरऑल क्या है, ईजी है तुम्हारा, ठीक है। सो ऐसा नहीं है कि कोई पर्टिकुलर फोकस करो किसी चीज़ पे, ठीक है, सब पे इक्वल फोकस करो, ठीक है, सबसे ही क्वेश्चन आएगा और इजी क्वेश्चन बनेगा। PYQ प्रैक्टिस करो, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, ठीक है।